कबशुचान दोस्तों कैसे हैं आप सभी। दोस्तों काफी दिन के बाद में स्टूडियों स्टूडियों में वैडियो बना रहा हुआ आपने मेरे इससे पहले के जो वीडियो देखे होंगे सारे काड़े में वीडियो बना रहा था क्यूंकि कहीं मेरे कोई साइबर सेल आफिस आना पड़ रहा था कभी वहां जाना पड़ रहा था मेरे को टाइम ही नहीं मिलता था कि मैं स्टूडियो में बैट के वीडियो बना होंगे कि अगर आप टाइमली इमाइस पें नहीं करते हैं तो आपका क्रेड़िट स्कोर भी खराब होता है और साथ ही साथ रिकवरी वाले भी आपके घर पे आते हैं तो इनका जैसे अगर फ्रीज कर वा देते हैं तो मैं आपके यहां पर मिलने आऊँगा और आपके सब विडियो बनाऊगा कि काफी कमी लोग जो है कोई शार्त करें तो चांब लेकिन काफी कम लोग बाहर ने लिए पार और यहां पर रहती है तो इन्होंने की सर आप आप से मिल लेता हूं और और वीडियो भी बना लिए तो मैंने हिंपने घर बुल लिए कंपना ला ला लिया कि इन्साडियों में चला रहा घंटा चला रहे तो उस दो शब्सक्राइब इंस्टाग्राम पे देखा और डाउनलोड करा तो उसमें कुछ पैसे लगाए पहले तो हजार पे से मैंने कुछ पैसे अर्न करें वहां से तो मैंने कुछ पैसे हारी वहां से मैने और कुछ पैसे जीते भी ऐसे खेलते मैंने ऐने गेमिंग हो गया था ज्यूद में वालट मैं अच्छ पैसे जीते हुए और तो मैंने फिर मैं बैंक गया आपने तो बैंक वालों ने कहा कि सर आपका यह अपने लाग रुपे तो मेरा वह चल रहा था पांस बाद मेरे एकाउंट कोशन कर दिया तो फिर मैं बैंक गया कि सर यह मेरा पूरा अकाउंट ईख आप मेरा पिर पर बैंक वालों ने मेरे को क्या करा कि केस नंबर एक पुलिस का नंबर दिया हूंने कि आप इन पर कॉंटक्ट करो आपको पर सॉलुएशन मिलेगा फिर मैंने उस नंबर पर सब क्या क्या हुआ। इसके इंड होता है। मैं ने उसने चार जार उपर सब्सक्राइब करना तो यूटूब पर यूटुब पे तो एडवोगेट बहुत सारे बिले तो एक एड़ोगेट से मेरी बात हुई उसने यह बोला कि सर हम आप से 4000 रुपे लेंगे चार जार रुपे फिर आपके यहां से नोटीस बेजेंगे तो मैं देखें अपना एक मैंने में अंत्री हो जाए फिर एक मैंने वेट करा उसके बाद भी कोई शॉलिशन निला मैंने वस एड़ोगेट से बात भी करी उसका कोई रिस्पॉंस नहीं आ रहा तो पिर यहां पर मेरी एम भी बाहुं सुने लगी मेरा हूं लोन चलता है तो म पर्शाम हो गया बिल्किली अब फिर में पर इतने कॉल आने लगे मेरे दो मैंने ऐसी वेस्ट हो गया तो मैं और वीड़े देखी तो में को सर का नंबर मिला तो दैं मैंने सर के साथ कॉंटक्ट करा तो सर ने मेरा 10 से 12 दिन के अंदर मेरा एकांट अन्फ्रीज करवा आपको बताता हूं कि पहली बात तो इनको प्रॉपर टीटेल नहीं मिले थी अब केरल चोटा जगह तो है यह पता करना जो है बहुत ही मुश्किल हो रहा था तो फिर इनको मैंने बोला कि आप अपने चंडिगर साइबर सेल में जाए तो यह चंडिगर साइबर सेल गये व वहाँ पर जाने के बाद इनका क्या था है कि जो 15,000 रुपय का होल्ड हुआ था ह।andсон का यह चांड को वालों ने कहा हुआ है लगा रहे हैं बाकी एकाउंट अन्फ्रीज दुबारा करें मतलब जो इनके साथ पहले हुआ था कि 15000 आये वह बाकी एकाउंट चालू था तो इसलिए जो है महापर साइपर सेल वालों ने बोला कि हमने इनका इकाउंट फ्रीज इसलिए क्या क्योंकि इन्होंने कोई चल रही है तो जब वहां के पुलिस वालों को लगा कि इनके तरफ से कोई रिस्पॉंस नहीं आ रहा तो उन्होंने एकाउंट को फ्रीज कर दिया तो जाहिए सी बात है दोस्तों कि जाना फालत हो गया इतना दूर जब एकाउंट फ्रीज हो गया तब इनको भी दिक्कत हो सब्सक्राइब को जाता है तो इसमें क्या होता है कि जब आपके वजह से दूसरों फ्रीज होता है तो उसकेस में सिर्फ उनका अकाउंट नंबर और एक नोसी जाती है सब्सक्राइब को और बैंक जो है देखता है कि आगया देन वह उनक्रीज हो जाता है लेकिन इनका कैस कैसे हुआ कि 15,000 रुपय का होल लगा दिया गया बाकी का एकाउंट ऐसे चल रहा है और अभी भी 15,000 का होल्ड अकाउंट में दिक्राएब आप यहां पर देख सकते मै इनका वाट्सेप का स्क्रीन भी आपको दिखा रहा हूं मैंने लिग दिया तकि सब्सक्राइब बैंक में वहां पर पता करा और देखा कि हां सर्ण रहनों सी आ गई है इनका अन्फ्रीज हो गया आप लोगों को भी मैं एक बात बोलता हूं दोस्तों कि कभी भी आपका अगर आपके उस खाते में कोई ज्यादा ट्रांजेक्शन नहीं हो रहे है या यह माइस भगेरा नहीं जारी तो ज्यादा टैंसल लेने की जुरत नहीं है लेकिन बड़ा आमांट है आपकी यह माइस भगेरा जारी है और लगा दिया गया तो सबसे पहले खाते में जो भी पैसे ना उसको निकाल लो क्यूंकि वह एकाउंट कभी भी फ्रीज हो सकता है चाहिए लील लगा हो वह एकाउंट कभी फ्यूचर में फ्रीज हो सकता है सर ने क्या करा 15,000 का होड़ हुआ छोड़ दिया एक वाला कि कौन जाएगा भाद दूगा अब एक लाग सतर आजार पैसे खाते में 150 उपर एक पचास एक सतर के करीबन इनके खाते में पैसे थे तो वो पूरा पूरा हो गया अब बोल्ड होने के बाद क्या होगा कि अब इससलिए जब भी आपके खाते में कुछ इस तरीके का होता है तो पैसे को निकाल ले काफी बार ऐसा होता है कि कुछ दूसरी बात तो अब होता है कि मैं जाके सौट आउट कराता हूं लेकिन उससे बाहर का जो केस होता है तो इसलिए जह है कभी भी ऑकाउन फ्रीज होता है तोटली डेविड फ्रीज होता है तो उस case में तो आपको उस state में जाना भी पड़ता है लेकिन जाने से कोई दिक्कत नहीं है काफी लोग डरते हैं कि मैं चला जाओंगा तो क्या हो जाएगा लेकिन हां कोसिस करें कि ना ही जाए कॉल करने की कोसिस करें क्योंकि काफी बार ऐ अब कर दिया है कि इसलिए सोच समझ के जाए कितना आपका dispute कर सकते हैं और साथी साथ मैं आपको भी सुप्रियादा करना चाहूंगा जो है आप वीडियो बनाएं क्योंकि काफी कम लोग बोलते हैं कि सर्में वीडियो बनाने के लिए रही हूं और दो-3 लोग और जिनके स कोई cases होते हैं और आप जरूर में रहते हैं तो मेरे से एक बार जरूर मिलें और को यह बनाएं कि गेमिंग एप से और कोई ऐसे वैसे जो देखते हो आपने टेलीग्राम से डाउनलोड कर लिए और खासकर स्टूडेंट लोग मेरे पास तो सबसे ज्यादा आते हैं स्टू कि जो पर कुछ नहीं रखा कोई shortcut नहीं होता है पैसे और करने का अगर पैसे और नहीं चाहते हैं तो कुछ ऐसा काम करो जिसमें आपके खाते में कोई इंपेक्ट ना पड़े कि शागे कि काफी लोग जो है मेरे को काफी लोग पताते हैं सारे बाते काफी सारे चीजे ह debates प्रेश चलते-ब्स जरूर करूंगा तूर नो